नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करेंगे कक्षा 7 की हिंदी की पाठ्यपुस्तक है दूर्वा, उसके आठवें पाठ की, जिसका शीर्षक है काबुलीवाला। इसे लिखा है रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। तो इससे पहले कि हम इस अध्याय को पढ़ना शुरू करें, समझना शुरू करें, एक काम करते हैं कि इस अध्याय के कुछ पांच ऐसे शब्द हैं जिनका अर्थ हमें पता होना ज़रूरी है। तो चलिए पहले उन पांच शब्दों को उनके अर्थ के साथ समझते हैं। सबसे पहला शब्द है बच्चों चंचल। चंचल का मतलब होता है नटखट। आप तो जानते ही हैं, यह शब्द आपके लिए नया नहीं होगा। मुझे उम्मीद है आपने यह शब्द पहले भी सुना होगा। कई बार हम किन बच्चों के बारे में, किन्हीं बच्चों के बारे में जब बात करते हैं तो कहते हैं कि वे बहुत ही नटखट हैं, नटखट हैं, चंचल हैं। इसके बाद में अगला शब्द है तमाशबीन। तमाशबीन का मतलब होता है बच्चों तमाशा देखने वाले। ये शब्द मुझे लगता है उन लोगों के लिए ज़्यादा उपयोग में आता है जब लोग किसी सड़क पर कोई तमाशा दिखाता है, कोई नाटक करता है, तो इकट्ठा होकर के उसे देखते हैं। इसके बाद में अगला शब्द है बच्चों अचरज। अचरज का मतलब होता है बच्चों हैरानी, या फिर आप कह लीजिए आश्चर्य, है ना। कई बार आपने सुना होगा कहते हुए कि भाई तुम्हारे इस काम ने तो मुझे अचरज में डाल दिया, यानी हैरानी में डाल दिया। इसके बाद में अगला शब्द है बच्चों नामुमकिन। नामुमकिन का अंग्रेजी में जो शब्द उपयोग में लाया जाता है नामुमकिन के लिए वो है इम्पॉसिबल, और हिंदी में एक और शब्द है इसके लिए, वो है असंभव। एक और शब्द है बच्चों, वो है सौदा। सौदा मतलब होता है बच्चों वह चीज़ जो बाजार से खरीदी जाए, जैसे कि कोई माल हो गया, सब्जी हो गया, सब्जी हो गई, कोई और वस्तु हो गई जिसे खरीदने के लिए हम बाजार जाते हैं तो कहते हैं कि सौदा खरीदने जा रहे हैं, सौदा लेने जा रहे हैं। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि ये पांचों शब्द आपको बखूबी समझ में आ गए होंगे। अब हम रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा रचित एक बहुत ही खास कहानी को पढ़ने जा रहे हैं, समझने जा रहे हैं। तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले लिखा है, सहसा मेरी पांच वर्ष की लाडली बेटी मिनी अगड़म बगड़म का खेल छोड़कर खिड़की की तरफ भागी और जोर जोर से पुकारने लगी, काबुली वाले, ओ काबुली वाले। मैं इस समय उपन्यास लिख रहा था और नायक नायिका को लेकर अंधेरी रात में जेल की ऊंची खिड़की से नीचे बहती नदी के जल में कूद रहा था। घटना वहीं रुक गई।
तो अब यहाँ पर हमें इन पंक्तियों में, इन लाइन में जो है लेखक ये बताने का प्रयास कर रहा है कि जब वह उपन्यास लिख रहा था जो किसी नायक नायिका के बारे में है, जिसमें यह लिखा लिखा जा रहा था कि इतने में नायक नायिका को लेकर अंधेरी रात में जेल की ऊंची खिड़की से नीचे बहती नदी के जल में कूद गया और घटना जो है वहीं पर रुक जाती है। कब? जब लेखक की पाँच वर्ष की बहुत ही लाडली प्यारी सी बेटी जिसका नाम मिनी है, वो अपना खेल छोड़ देती है। खेल भी कौन सा? अगड़म बगड़म वाला। और फिर क्या करती है? तुरंत खिड़की की तरफ भागती है और ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगती है, चिल्लाने लगती है काबुली वाले की तरफ, काबुली वाले को मानो बुला रही हो। अब आगे देखिए क्या लिखा है। सोचने लगा, मेरी बेटी कितनी चंचल और बातूनी है। अभी कुछ पल पहले वह मेरे पैरों के पास बैठी खेल रही थी कि अचानक उसे यह क्या सूझी। मिनी के इस काम से मुझे अचरज तो नहीं हुआ, पर परेशानी ज़रूर महसूस हुई। मैंने सोचा, बस अब पीठ पर झोली लिए काबुली वाला आ खड़ा होगा और मेरा सत्रहवां अध्याय अब पूरा नहीं हो सकता। और ज्यों ही काबुली वाले ने हंसकर मुंह फेरा और मेरे घर की ओर आने लगा, त्यों ही वह घर के अंदर भाग गई। उसके मन में एक झूठा विश्वास था कि काबुली वाला अपनी झोली में उसी की तरह के दो चार चुराए गए बच्चे छिपाए रहता है। अब इधर काबुली वाला आकर मुस्कुराता हुआ मुझे सलाम करके खड़ा हो गया और आदमी को घर पर बुलाकर कुछ न खरीदना अच्छा नहीं लगता, इसलिए उससे कुछ खरीदा। दो चार बातें हुई, पता चला उसका नाम रहमत था। अंत में उठकर चलते समय उसने पूछा, बाबू तुम्हारी लड़की कहाँ गई? मैंने मिनी के डर को पूरी तरह खत्म करने के लिए उसे भीतर से बुलवा लिया। वह मुझसे सटकर काबुली वाले के चेहरे और झोली की ओर शक भरी नजर से देखती हुई खड़ी रही। काबुली उसे झोली के अंदर से कुछ सूखे मेवे निकालकर देने लगा, पर वह लेने को किसी तरह राजी नहीं हुई। दुगुने डर से मेरे घुटने से सटकर रह गई। कुछ दिन बाद एक दिन सवेरे किसी काम से घर से बाहर जाते समय देखा कि मेरी नन्ही बेटी दरवाजे के पास बेंच के ऊपर बैठी अपनी बेसिर पैर की बातें कर रही है। काबुली वाला उसके पैरों के पास बैठा मुस्कुराता हुआ सुन रहा है। वह बीच बीच में मिनी की बातों पर अपनी राय भी बताता जाता है। मिनी को अपने पांच साल के जीवन में पिता के अलावा ऐसा धीरज रखकर उसकी बातों को सुनने वाला कभी नहीं मिला था। मैंने यह भी देखा कि उसका छोटा आंचल बादाम किशमिश से भरा था। मैंने काबुली वाले से कहा, उसे यह सब क्यों दिया? अब फिर मत देना। मैंने जेब से एक अठन्नी निकालकर उसको दे दी। काबुली वाले ने अठन्नी मुझसे लेकर अपने झोले में रख ली।
घर लौटकर आया तो देखा कि उस अठन्नी को लेकर पूरा झगड़ा मचा हुआ है। मिनी की माँ उससे पूछ रही थी, तुझे यह अठन्नी कहाँ मिली? मिनी कह रही थी, काबुली वाले ने दी, मैंने मांगी नहीं थी, उसने खुद दे दी। मैंने मिनी की माँ को समझाया और मिनी को बाहर ले गया। पता चला कि इस दौरान काबुली वाले ने लगभग रोज आकर मिनी को पिस्ता बादाम देकर उसके नन्हे दिल का विश्वास पा लिया है। वे आपस में दोस्त बन गए हैं। दोनों में कुछ बंधी हुई बातें और हँसी मजाक चलते हैं। काबुली रहमत को देखते ही मेरी बेटी हँसते हुए पूछती, काबुली वाले तुम्हारी झोली में क्या है? रहमत हँसते हुए उत्तर देता, हाथी, मतलब उसकी झोली में हाथी है। <laughs> इस बात से दोनों खूब हँसते। उनमें एक और हँसी भरी बात चलती थी। रहमत मिनी से कहता, मिनी तुम क्या ससुराल कभी नहीं जाओगी? ससुराल का मतलब नहीं समझने के कारण मिनी उलट कर पूछती, तुम ससुराल जाओगे? रहमत ससुर के लिए खूब मोटा घूसा तान कर कहता, मैं ससुर को मारूँगा। सुनकर मिनी ससुर नाम की किसी अनजाने जीव की पिटी पिटाई हालत के बारे में सोचकर खूब हंसती। मुझमें देश विदेश घूमने की इच्छा है, लेकिन अपने कमरे से बाहर निकलते ही घबराहट होने लगती है। इसलिए सुबह अपने कमरे में मेज़ के सामने बैठकर इस काबुली के साथ बातचीत करने से बाहर घूमने का काफ़ी काम हो जाता है। वह टूटी फूटी बंगला में अपने देश की बातें कहता है और उसकी तस्वीरें मेरी आँखों के सामने आ जाती है। लेकिन मिनी की माँ बहुत शक्की स्वभाव की महिला थी। रहमत काबुली वाले पर उन्हें भरोसा नहीं था। उन्होंने मुझसे बार बार उस पर खास तौर से नज़र रखने के लिए प्रार्थना की। उनके शक को हंसकर उड़ा देने पर उन्होंने कई सवाल किए। क्या कभी किसी के बच्चे चोरी नहीं जाते? एक लंबे चौड़े काबुली के लिए एक छोटे से बच्चे को चुरा ले जाना क्या बिल्कुल नामुमकिन है? मुझे मानना पड़ा कि ये बातें नामुमकिन नहीं हैं, लेकिन मैं इस कारण भलमानस रहमत को घर आने से मना नहीं कर सकता था। हर वर्ष माघ के महीने के बीचों बीच रहमत अपने देश चला जाता। इस समय वह अपना सारा उधार रुपया वसूल करने में जुटा रहता, लेकिन फिर भी एक बार वह मिनी से ज़रूर मिल जाता। जिस दिन सुबह समय नहीं मिलता तो शाम को आ पहुंचता। कभी कभी अंधेरे कमरे में उसे बैठा देखकर सचमुच भय सा लगता, लेकिन जब उन दोनों की भोली भोली बातें सुनता तो हृदय प्रसन्नता से भर उठता। एक दिन सवेरे मैं अपने कमरे में बैठा पड़ रहा था, तभी सड़क पर बड़े जोर का हल्ला सुनाई पड़ा। आँख उठाई तो देखा दो पहरे वाले अपने रहमत को बांधे लिए आ रहे हैं। उसके पीछे तमाशबीन लड़कों की टोली चली आ रही है। बच्चों, मुझे उम्मीद है कि जब मैं आपको ये कहानी सुना रहा हूँ तो आप बहुत ध्यान से सुन रहे हैं और अपने मन में आप कल्पना भी कर रहे हैं। तो आपकी कल्पना ने आपको अभी क्या चित्र दिखा दिया कि काबुली वाले को दो लोग पकड़े आ रहे हैं, वो भी पहरे वाले, और उनके पीछे है कुछ लड़के जो ये सारा तमाशा देखते हुए आगे बढ़ रहे हैं, जिन्हें हम तमाशबीन कह रहे हैं। रहमत के शरीर और कपड़ों पर खून के दाग हैं। एक पहरे वाले के हाथ में खून से सना छुरा है। मैंने बाहर आकर पहरे वालों को रोक कर पूछा, मामला क्या है? मालूम हुआ कि हमारे एक पड़ोसी ने रामपुरी चादर के लिए रहमत से कुछ रुपया उधार लिया था। उसने झूठ बोलकर रुपया उधार लिया था तथा रुपया देने से इनकार कर दिया और इसी बात को लेकर कही सुनी करते रहमत ने उसे छुरा भोंक दिया। रहमत उस झूठे आदमी को तरह तरह की गालियां दे रहा था। तभी काबुली वाले, ओ काबुली वाले पुकारती हुई मिनी घर से बाहर निकल आई। पलक मारते रहमत का चेहरा आनंद से खिल उठा। उसके कंधे पर आज झोली नहीं थी, इसलिए उसके बारे में कुछ पूछा नहीं जा सकता था। मिनी ने छूटते ही उससे पूछा, तुम ससुराल जाओगे? रहमत ने हंसकर कहा, वहीं जा रहा हूँ। मिनी को उसका जवाब हंसी भरा नहीं लगा। वह हाथ दिखाकर बोला, ससुर को मारता पर क्या करूं, हाथ बंधे हैं। छुरा मारने के अपराध में रहमत को कई वर्ष की जेल हो गई। मैं उसकी बात करीब करीब भूल गया। मिनी भी उसे जल्दी भूल गई। धीरे धीरे उसके नए मित्र बनते गए। उम्र बढ़ने के साथ एक एक करके सखियां जुटने लगी। मेरे साथ भी अब वह पहले जैसी बातचीत नहीं करती। मैंने तो उसके साथ एक प्रकार की कुट्टी कर ली थी। बहुत सुहावनी सुबह थी। आज मेरे घर में शहनाई बज उठी थी। उसके स्वर मेरे हृदय को अंदर से रुला रहे थे। मेरी लाडली बेटी मुझसे विदा होने जा रही थी। आज मेरी मिनी का विवाह था। सवेरे से ही विवाह की तैयारियां जो हो रही थी। मैं बाहर के कमरे में बैठा हिसाब देख रहा था। तभी रहमत आकर सलाम करके खड़ा हो गया। मैं पहले उसे पहचान नहीं सका। उसके पास न वह झोली थी, न उसके वे लंबे बाल। शरीर भी कमज़ोर हो गया था। आखिर उसकी हंसी देखकर उसे पहचाना। मैंने कहा, क्यों रे रहमत, कब छूटा? उसने कहा, कल शाम को जेल से छूटा हूँ। बात सुनकर कानों में जैसे खटका हुआ। आज के शुभ दिन यह आदमी यहाँ से चला जाता तो अच्छा होता। मैंने उससे कहा, आज हमारे घर में एक काम है, मुझे बहुत से काम करने हैं, आज तुम जाओ। बात सुनते ही वह चल दिया और दरवाजे के पास पहुंचकर बोला, क्या एक बार मुन्नी को नहीं देख सकूंगा? शायद उसे विश्वास था मिनी अब भी वैसी ही होगी, नन्ही सी बच्ची जो पहले की तरह ही काबुली वाले कहती हुई दौड़ी हुई आएगी, बच्चों जैसी हरी हंसी भरी बातें करेगी। वह पहले की तरह उसके लिए किसी से मांग मांग कर एक डिब्बा अंगूर और किशमिश बादाम लाया था। मैंने कहा, आज घर में काम है, वह किसी से मिल नहीं सकेगी। वह दुखी मन से सलाम बाबू कहकर दरवाजे के बाहर चला गया। मुझे अपने मन में न जाने कैसा एक दर्द महसूस हुआ। सोचा उसे वापस बुलवा लूं, तभी देखा वह खुद लौटा आ रहा है। पास आकर बोला, ये अंगूर और थोड़े से किशमिश बादाम मुन्नी के लिए लाया था, दे दीजिएगा। उन्हें लेकर जब मैं दाम देने लगा तो वह मेरा हाथ पकड़कर बोला, मुझे पैसा मत दीजिए बाबू, जिस तरह तुम्हारी एक लड़की है उसी तरह देश में मेरी भी एक लड़की है। मैं उसी का चेहरा याद करके तुम्हारी मुन्नी के लिए थोड़ी मेवा लेकर आया हूँ, सौदा करने नहीं।
यह कहते हुए उसने अपने कुर्ते में कहीं छाती के पास से मैले कागज़ का एक टुकड़ा निकाला और बहुत सावधानी से उसकी तह खोलकर मेरी टेबल पर बिछा दिया। देखा, कागज़ पर किसी नन्हे हाथ की छप थी। फोटो नहीं, रंगों से बना चित्र नहीं, प्यारी बिटिया के हाथ में थोड़ी सी कालिख लगाकर कागज़ के ऊपर उसकी छाप ले ली गई थी। अपनी प्यारी बिटिया के हाथ की इस यादगार को सीने से लगाए रहमत कलकत्ते की सड़कों पर मेवा बेचने आता। मानो उस सुंदर कोमल नन्ही बच्ची के हाथ की छुअन भर उसे हृदय में, उसके हृदय में अमृत की धारा बहाती रहती। देखकर मेरी आंखें छलछला आई। उस समय मैंने समझा कि जो वह है वही मैं हूँ। वह भी पिता है, मैं भी पिता हूँ। मैंने उसी समय मिनी को भीतर से बुलवाया। शादी की लाल साड़ी पहने, माथे पर चंदन लगाए, बहुवेश में मिनी लज्जा से मेरे पास आकर खड़ी हो गई। उसको देखकर काबुलीवाला सकपका गया, अपनी पुरानी बातचीत नहीं जमा पाया। अंत में हंसकर बोला, मुन्नी तू ससुराल जाएगी? रहमत का प्रश्न सुनकर लज्जा से लाल होकर मिनी मुंह फेर कर खड़ी हो गई। मुझे काबुली वाले और मिनी की पहली भेंट याद हो आई और मैं कुछ दुखी हो उठा। मिनी के चले जाने पर गहरी सांस लेकर रहमत ज़मीन पर बैठ गया। अचानक उसकी समझ में साफ आ गया, इसी बीच उसकी बेटी भी इस तरह बड़ी हो गई होगी। इन आठ वर्षों में उस पर क्या बीती होगी, यह भी भला कोई जानता है। उसका चेहरा दुख और चिंता से भर उठा। मैंने एक नोट निकालकर उसे देते हुए कहा, रहमत, तुम अपनी लड़की के पास अपने देश लौट जाओ। तुम्हारा मिलन सुख मेरी मिनी का कल्याण करे। बच्चों, यह बहुत ही प्यारी कहानी, बहुत ही ऐसी कहानी जो हमें एक शिक्षा देती है, सीख देती है, समझ देती है, है ना, और हमें ले जाती है बिल्कुल उस दौर में, उस समय में जहाँ पर काबुलीवाला है, है ना। ये कहानी हमारे लिए लिखी है रविंद्रनाथ टैगोर ने। मुझे उम्मीद है आपको ये कहानी पूरी तरह से पसंद आई होगी, ठीक है ना। और मैं ये भी जानता हूँ कि जब कहानी आपने पढ़ ली है तो इसका अभ्यास तो आप बिल्कुल चुटकियों में कर लेंगे, है ना। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, कागज़ पर किसी नन्हे हाथ की छाप थी। अब आप इसको बार बार बोलिए। मिनी ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगी। दोहराइए मेरे साथ, मिनी ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगी। पढ़ो और समझो में देखिए कुछ शब्द हैं। नायक एक पुल्लिंग शब्द है बच्चों, और नायिका एक स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक वैसे ही जैसे बालक पुल्लिंग शब्द है और बालिका स्त्रीलिंग। गायक का हो जाएगा गायिका, लेखक का हो जाएगा लेखिका, और सेवक का सेविका, है ना। अब पाठ संबंधी कुछ प्रश्न भी दिए हैं। जैसे लिखा है, काबुलीवाला हमेशा पैसे क्यों लौटा देता था? तो इसमें आप यह लिख सकते हैं कि काबुली वाले को अपने देश में अपनी बेटी की छवि मिनी में दिखाई देती थी। शायद इसीलिए वह मिनी से बातें करके खुश हो जाता था और उसे ऐसा लगता था कि मानो वो अपनी बेटी से बातचीत कर रहा है, इसलिए अक्सर वे पैसे लौटा दिया करता था, है ना।
तो मुझे उम्मीद है बच्चों कि आपको यह अध्याय समझ में आया होगा और यह वीडियो पूरी तरह से पसंद आया होगा। अब आपको क्या करना है? आपको करना ये है कि इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, साझा करना है, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी आपसे फिर जल्द ही मुलाकात होगी अगले नए वीडियो में अगली नई जानकारी के साथ में। और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।